आपके पास moto g84 है, g54 है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप vibration एंड रिंगटोन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे और इस टाइप से ऑप्शन आएगा, sound and vibration पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ से ना आप वॉल्यूम्स को कंट्रोल कर सकते हैं, सॉरी, कि आपको मीडिया का वॉल्यूम कितना चाहिए, ठीक है, गाना वाना सुनते हैं या कुछ और। और यहाँ पे आपका कॉल वॉल्यूम आ जाता है, जिससे आप बात करते हैं वो वाला कॉल वॉल्यूम। ये आपका रिंगटोन का वॉल्यूम है, जो इनकमिंग कॉल आती है उसकी। ये नोटिफिकेशन वॉल्यूम हो गई और ये हो गया आपका अलार्म रिंगटोन का वॉल्यूम। तो ये हो गई वॉल्यूम्स की बात। और यहाँ से आप रिंगटोन चेंज कर सकते हैं, रिंगटोन सिम वन के लिए, सिम टू के लिए। और यहाँ से आप vibration वगैरह चेंज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का अलार्म sound चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है और आपके अलार्म का। Vibration एंड हैप्टिक्स पर जाएंगे तो यहाँ पे ना, अ, ये हो गए vibration कॉल के लिए, मतलब रिंगटोन बज रही है आपकी तो उसके साथ vibration होता है ये, तो आप ऑन ऑफ कर सकते हैं या आप ऑन करके रखेंगे। अ, इसके साथ क्या होता है, अ, कि vibration आपका, मतलब रिंगटोन बज रही होती है ना, फिर धीरे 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 करके वो इंक्रीज़ हो जाती है। और इसके बाद यहाँ पे ये हो गया आउटगोइंग कॉल vibration. कॉल जब जाती है तो किसी बंदे ने पिक कर लिया तो वाइब्रे-, वाइब्रेट होता है आपका फ़ोन, ठीक है। और ये होगा नोटिफिकेशन का vibration, अलार्म का vibration, टच का vibration और आपका जो मीडिया vibration वगैरह है वो। तो इनको भी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। सारे एक साथ बंद करने तो यहाँ से बंद कर लेंगे, सारे एक साथ ऑन करने ऑन कर लेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट मैनुअली ऐसे करके आप ऑन ऑफ कर लेंगे। तो ये था sound and vibration की सेटिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।